दोस्तों welcome back to our channel gardening with Vaishnavi. तो आज मैंने सोचा कि अपने गार्डन के वरांदा का कुछ मेकओवर किया जाए, क्योंकि वो तो लग रहा है थोड़ा सा बेकार सा, क्योंकि वहाँ पे बारिश चल रही थी और बारिश की वजह से मैंने गार्डन को इतना बुरी तरीके से रखा है कि ये देखिए कितना घटिया सा लग रहा है ना ये। देख के ऐसे लग रहा है कि छी, ये क्या करके रखा है वरांदा का। वरांदा तो घर की शान होता है। तो चलिए आज इसको हम बदल लेते हैं। तो पहले स्टार्ट करते हैं झाड़ू पोछा से। तो यहाँ पे हम लगा लेते हैं झाड़ू पोछा। तो ये पंछियों ने गिराया है, इसको भी साफ़ कर लेते हैं, क्योंकि गार्डन तो अभी बहुत बुरी हालत में है। दिखाना तो पड़ रहा है, बट देख सकते हैं आगे आगे क्या होता है। तो चलो यहाँ पे हमने ये थोड़ा सा तो अरेंज कर लिया था, तो हम इसकी पूरी चेंज कर देते हैं। तो स्टार्ट करते हैं ये हमारे पुराने बनाए हुए डीआईवाई से। तो ये देखिए पूरे सकुलेंट से ये भर चुका है और इसको लगा देते हैं इस कॉर्नर में, है ना। तो यहाँ पे ये देखिए कितना सही लग रहा है, पूरे सारे सकुलेंट्स, इनको ज़्यादा पानी भी नहीं लगता है, तो आपका टाइल्स भी गंदा नहीं होगा। तो यहाँ पे ये जो हमारा फन है इसको भी हम रख देते हैं एक बड़ी सी जगह, क्योंकि वाइट टाइल्स है और उसमें ये ग्रीन फर्न काफ़ी सुंदर लगता है। तो ये देखिए ये फर्न को मैं उठा के रख देती हूँ इस कॉर्नर पे, यानी जहाँ पे कॉर्नर होता है ना, यहाँ पे ऐसे बड़े पौधे रखने चाहिए ताकि ये कॉर्नर फिल लगे। तो यहाँ पे मैंने एक गलती कर दी थी, तो यहाँ पे मैंने ये छोटे-छोटे स्नेक प्लांट्स रखे थे, जो अभी मैं अपनी गलती सुधार रही हूँ। सारे स्नेक प्लांट्स यहाँ पे रख के, क्योंकि अभी कोई भी आएगा तो उनको इस पर ध्यान जाएगा और ये सुंदर भी लगेंगे। तो देखिए ये कितने प्यारे लग रहे हैं ये जगह। तो और इस जगह को ऐड करते हैं हम ये स्नेक प्लांट। देखिए ये भी मेरा ऊपर था और ये देखिए कितना फिल हो चुका है। तो इस स्नेक प्लांट रखने के लिए हम डोर के इस साइड पे रख देते हैं। तो यहाँ पे हम ये पुरानी सुपली का यूज़ एज अ प्लेट करेंगे और इस पे रखेंगे ये क्राइपेंथस का प्लांट। और क्राइपेंथस के प्लांट के बाजू में हमें कुछ रखना चाहिए, बट यहाँ पे मैं ये देखिए जेड प्लांट रखने की कोशिश कर रही हूँ, बट देखिए ये लुक सूट ही नहीं हो रहा है। देखिए कितना बकवास लग रहा है ना। तो इसको हम यहाँ पे साइड में रख देते हैं। तो यहाँ से टॉप व्यू कोई भी देखेगा तो टॉप व्यू आ जाएगा, तो उनको ना ये प्लांट ग्रीन ग्रीन लगेगा, क्योंकि टॉप व्यू से ये बहुत सुंदर लग रहा है। तो इसी तरीके से आपको देखना है प्लांट्स को। यहाँ पे मैं ये लगा रही हूँ अपना टैंगल्ड हार्ट। यहाँ पे ये जगह है और ये अंदर का दिखता है। तो यहाँ पे अगर हमने कुछ पौधे लगाए तो ये जगह पूरी फिल लगेगी, देखिए। और ये है मेरा मनी प्लांट। तो अभी मनी प्लांट को भी तो अरेंज करना है। तो यहाँ पे ये टाइल्स के इसे कोने में अरेंज करती हूँ ताकि ये कोने में पूरा ग्रीनरी लगे, जैसे कुछ ग्रीन चीज़ें बाहर आ रही है। और ये प्लांट मैं थोड़ा ऊपर रख देती हूँ क्योंकि वो उस जगह पे सूट नहीं कर रहा है। तो उस जगह पे मैंने अपना रबर प्लांट शिफ्ट कर दिया और यहाँ पे एग्लोनिमा और डिफरेंट बेकी और क्राइपेंथस के प्लांट्स रख दिए।
और यहाँ पे ये एक मटका रख दिया पर्पल हार्ट का। बट ये मटका सुंदर नहीं लग रहा है ना अकेला तो इसको भी हम चेंज कर लेते हैं थोड़ी देर बाद। तो पहले यहाँ पे हम ये जगह खाली थी, यहाँ पे ये कोलियस रख देंगे। ये छोटू सा बोनसाई जैसे दिख रहा है। और यहाँ पे मैंने ऐड कर लिया है ये देखिए मनी प्लांट। तो इस टोकरी को मैंने ऐसे खड़ा कर दिया है। और यहाँ पे ये देखिए पॉट को मैंने हॉरिजॉन्टली रख दिया है, यानी ऐसे लग रहा है कि इस पॉट से मनी प्लांट बाहर आ रहा है। है ना ये आइडिया, ये आइडिया आप भी यूज़ कर सकते हैं। बस इसको पानी देते समय आपको पॉट को सीधा कर देना है और उस पर पत्तों पे आप स्प्रे भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अपना दूसरा प्लांट रखने जा रही हूँ जो है एंजॉय पोथोस। देखिए ये भी कितना प्यारा लग रहा है और कितना सूट कर रहा है। तो ऊपर जो है वहाँ पे मैं रखने वाली हूँ ये पर्पल हार्ट। तो ये देखिए पर्पल हार्ट को भी रख दिया है। ये थोड़ा सा आउट ऑफ स्पेस जा रहा है, बट इसके अलावा मेरे पास दूसरा कोई प्लांट नहीं है। तो चलो आगे ये दो मटके, इसके साथ मैंने ये अगला मटका ऐड कर दिया। तो अभी भी ये खाली खाली लग रहा है। तो ये देखिए यहाँ पे ये पूरा ये हो गया एग्लोनिमा क्रेफेंथस, और यहाँ पे ये कोलियस का, और यहाँ पे तो ये थोड़े खाली स्पेस लग रही है। तो यहाँ पे हम सोच लेते हैं आगे क्या ऐड करना है। तो ऊपर कुछ हैंगिंग प्लांटर्स हो गए, ये साइड में पूरा फिल हो गया। और यहाँ पे मैंने देखिए ये ऐड कर लिया है मंजुला पोतोस। तो अभी देखिए अभी कितना खास लग रहा है। तो ये एडेनियम के पौधा है, इनको तो मुझे शेड में रखना है और आज मुझे इनसे को पानी से निकालना भी है, तो मैं इनको आज ये से हटा दूँगी। तो आगे चलते हैं। यहाँ पे मेरे कैलेडियम्स है, तो कैलेडियम्स भी यहाँ पे अकेले अकेले बोर हो रहे हैं। तो इन कैलेडियम्स को भी हम आगे ऐड कर देते हैं, क्योंकि ये अब इनका सीज़न भी जाएगा। सीज़न जाने से पहले इनका पत्तियों का यूज़ कर लेते हैं। यानी हम यहाँ पे सारे ये छोटे कोलियस के पीछे पीछे ये सारे ऐड कर लेते हैं, यानी ये एक खास लुक देगा, जैसे जंगल लुक होता है वैसे। तो ये आप देख लीजिए, ये पूरे एडेनियम इस तरीके से इसके गोल ऐसे मैंने ऐड कर लिए, यानी ये एक हाफ सर्कल बन गया। तो गार्डन को ना मेकओवर ज़्यादा एक्सट्रीम करने की ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ पाँच मिनट में भी आपके बालकनी को या कोई वरांदा होता है या जब मेहमान आते हो उस चीज़ को सजा सकते हो। जैसे देखिए ये मैंने सजाया है, बट इसको आप पानी देते वक्त पॉट को सीधा करके दे या स्प्रे करके दे। और ये ऐसे नीचे टाइल्स के पास ऐसे पौधे रखे जिन्हें ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है, यानी स्नेक प्लांट्स और ये सकुलेंट। यानी इस तरीके से आपको अरेंजमेंट करनी चाहिए। अगर ज़्यादा पानी लगने वाले पौधे आप अरेंज करेंगे तो टाइल्स पे मिट्टी हो सकती है। और ऊपर देखिए ये हैंगिंग प्लांटर मैंने लटकाया है, और यहाँ पे ये देखिए ये कितना सुंदर लग रहा है मनी प्लांट।
और यहाँ पे ये जेड और क्राइपेंथस यानी सारे सक्यूलेंट वैरायटी के प्लांट्स हैं जिनको कम पानी लगता है। और यहाँ पे देखिए ये कोलियस और ये कैलेडियम्स रखे हैं। और यहाँ पे ये देखिए इस तरीके से ये सारा अरेंजमेंट हो रखा है। तो यहाँ पे मैंने क्राइफेंथस, स्पाइडर प्लांट और ये एग्लोनिमाज रखे हैं। तो यहाँ पे कुछ कमी लग रही थी तो यहाँ पे मैंने ये बड़ा वाला प्लांट ड्रेसिना का ऐड कर लिया है, जो काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। और ऊपर ग्रीनरी ऐड करने के लिए मैंने ग्रीन सिंगोनियम को ऐड किया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बुद्धा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.